सभी बच्चों को प्यार भरा गुड मॉर्निंग। और जैसा कि आपका जो reference context और पैसेज वाला सारा आपका प्रोग्राम ख़त्म हो चुका है, मुझे पता चला कि नहीं सभी बच्चे बहुत ही मज़े के साथ पढ़ रहे हैं, क्लासेस को बहुत ही मज़े के साथ क्लासेस ले रहे हैं और चीज़ों को तैयार कर रहे हैं, ऐसा मुझे किसी बच्चे से पता चला। तो देखिए चीज़ों को ऐसे ही तैयार करते रहिए, question answer हो गए आपके और आपके जैसे reference context explanation, तो सारी चीज़ें आप ऐसे ही वन बाई वन करके देखते रहिए। जैसे पहले आपने पैसेज पढ़े, आपने लेसन पढ़ा, ठीक है। मैं आपको बार बार बताता हूँ कि लेसन जो आपको पढ़ना है तो लेसन पढ़ने के लिए क्या करना है आपको, जब आप लेसन पढ़ रहे हैं तो लेसन को आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। आपको लेसन जब आप ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप ये कर पाएंगे reference context और explanation, क्योंकि अगर आपने लेसन ध्यान से नहीं पढ़ा तो फिर आपको reference context और explanation जो आपको लिखना है वो आपको बहुत ही प्रॉब्लम होने वाली है। तो इस वजह से मैं तभी आपसे बोलता हूँ कि देखिए आपको लेसन जो है वो बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, उसका अर्थ समझना है और उसकी मीनिंग समझनी है बहुत ही ध्यान से, बहुत ही अच्छे। तो आपके reference context और explanation सारी चीज़ें आपकी वन बाई वन करके पूरी हो चुकी थी। अब आपको देखिए करना क्या है, अब आपको जो आपके question answer है, आज की, आज का जो सेशन है उसमें से हम आपको question answer पढ़ाएंगे, जो short टाइप आपके question answer होते हैं। तो क्वेश्चन और क्वेश्चन को देख के किस तरह से आपको answer लिखना है वो चीज़ें हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये इसका आज का पार्ट वन है और हम लोग देखेंगे कि वन बाई वन करके क्वेश्चन, और देखिए मैं बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाऊंगा कि क्वेश्चन से answer आपको कैसे लिखना है। आपने याद करने के बारे में सोचा होगा कि हम क्वेश्चन लिखेंगे, क्वेश्चन को याद कर लेंगे, तो क्वेश्चन लिखने और याद करने से काम नहीं चलेगा, क्योंकि अगर आपने क्वेश्चन लिखा और उसको अगर रटा क्वेश्चन को तो आप फिर उसको भूल जाएंगे। तो आपको करना सिर्फ ये है कि क्वेश्चन देखना है और क्वेश्चन देखने के साथ ही उसी के साथ साथ आपको answer बनाना है। आप क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखने के साथ साथ उसका answer लिखिए। तो हम लोग सबसे पहले पहला क्वेश्चन देखेंगे आपका कि आपका पहला क्वेश्चन कौन सा है, ठीक है। तो देख लेते हैं। देखिए आपको जो पहला क्वेश्चन दिया गया वो दिया गया है कि give a brief description of the train A G Gardiner was travelling by. क्या लिखा है कि give a brief description of the train A G Gardiner was travelling by, मतलब उस रेलगाड़ी का संक्षिप्त वर्णन कीजिए जिसमें ए जी गार्डिनर यात्रा कर रहे थे, ठीक है। तो इसमें देखिए इसमें संक्षिप्त वर्णन क्या करना है, देखो सबसे पहले तो पेन ले लिया जाए, नहीं तो लिखा कैसे जाएगा, है ना, पेन लेना जरूरी होता है सबसे पहले लिखने के लिए। Give a brief description of the train A G Gardiner was travelling by, उस रेलगाड़ी का संक्षिप्त वर्णन कीजिए जिसमें ए जी गार्डिनर यात्रा कर रहे थे। तो देखो इसका संक्षिप्त वर्णन क्या करना है कि बस वही छोटा सा answer, answer क्या होगा इसका, देखो A G Gardiner travelled by a stopping train. भाई इसमें इसने बोला कि ब्रीफ डिस्क्रिप्शन करना है कि A G Gardiner was travelling by, यानी जिससे ए जी गार्डिनर यात्रा कर रहे थे, ए जी गार्डिनर जो यात्रा कर रहे थे वो ट्रेन कैसी थी, वो ट्रेन थी A G Gardiner travelled by a stopping train.
जगह जगह रुकने वाली स्टॉपिंग ट्रेन मैंने आपको एक बार बताई थी, स्टॉपिंग ट्रेन जगह जगह रुकने वाली, अ गर्ल विद अ बास्केट में मैंने आपको बताई थी कि स्टॉपिंग ट्रेन क्या होती है, वो होती जगह जगह रुकने वाली रेलगाड़ी, ठीक है। तो A G Gardiner travelled by a stopping train, A G Gardiner जगह जगह रुकने वाली रेलगाड़ी से यात्रा कर रहे थे, ठीक है। It was the last train from London to Midland town, यह लंदन से मिडलैंड जाने वाली अंतिम गाड़ी थी, ठीक है। और इसका ब्रीफ, अ, डिस्क्रिप्शन क्या करना है, जब अगर इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो फिर बहुत सारी चीज़ें लिखनी होती है, लेकिन इसका चूँकि शॉर्ट, शॉर्ट क्वेश्चन है इसमें, ठीक है, तो इसमें सिर्फ आपको यही चीज़ें लिख देनी है, क्योंकि अब कोई कोई क्वेश्चन ऐसा होता है कि जिसमें आप उसको बड़ा करके लिख सकते हैं, लेकिन जिस क्वेश्चन में आपको ये है कि आप बड़ा करके उसको नहीं लिख सकते तो फिर उसको कैसे लिखेंगे आप बड़ा करके, है ना। तो चीज़ों को उतना ही बढ़ाओ जितना वो बढ़ना चाहें, ठीक है, ज़्यादा बढ़ाओगे दिक्कत होएगी, है ना। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया आपका कि what according to A G Gardiner is the pleasant sense of freedom about being alone in a compartment, ठीक है। मतलब एजी गार्डिनर जो है, एजी गार्डिनर के अनुसार रेलगाड़ी के डिब्बे में अकेले होने की जो स्वतंत्रता की सुखद अनुभूति होती है वो क्या है, इसमें पूछा जा रहा है कि एजी गार्डिनर के अनुसार यानी लेखक के अनुसार जो रेलगाड़ी, रेलगाड़ी जो होती है, रेलगाड़ी के डिब्बे में अकेले होने की स्वतंत्रता का जो सुखद अनुभव होता है, जब आप रेलगाड़ी में यात्रा करते हैं उसके बाद डिब्बे में जब आप अकेले होते हैं तो वो जो सुखद अनुभव होता है यात्रा का, वो क्या होता है, ये लेखक यहाँ पर बता रहा है, ठीक है। तो लेखक क्या बता रहा था मैंने आपको लेसन में समझाया था। अब देख लेते हैं इसका आंसर। देखिए इसका आंसर दिया गया है आपको कि according to the A G Gardiner the pleasant sense. देखिए अब यहाँ पर जैसे आपसे पूछा गया था कि what according to the A G Gardiner is the pleasant sense of freedom about being alone in compartment, ठीक है। अब देखो ये आपको क्वेश्चन ही पूरा नोट डाउन नीचे कर देना है, ठीक है। देख लो यहाँ से, अब वाट तो यहाँ से क्वेश्चन मार्क वाला है शब्द है, ठीक है, तो ये वाट यहाँ से हट गया, हट गया यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पर अकॉर्डिंग टू, तो according to the A G Gardiner, देखो according to the A G Gardiner है द इज द प्लीजेंट, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है according to the A G Gardiner the pleasant sense of freedom about being alone in a carriage is liberty and unrestrained, ठीक है। इसका मतलब है कि रेलगाड़ी के डिब्बे में अकेले होने की स्वतंत्रता की सुखद अनुभूति आज़ादी और किसी भी प्रकार की रोक टोक से मुक्ति है। यहाँ पर लेखक का सीधा सा मतलब है according to A G Gardiner, A G Gardiner, यहाँ पर देखो लेखक का सीधा सा मतलब है कि the pleasant sense of freedom about being alone in a carriage is liberty and unrestrained. रेलगाड़ी के डिब्बे में अकेले होने की स्वतंत्रता की सुखद अनुभूति आज़ादी और किसी भी प्रकार की रोक टोक से मुक्ति, यानी कोई भी आपको रोक टोक नहीं कर सकता, कोई भी आपको किसी के भी काम करने से नहीं रोक सकता, है ना। लेखक बता नहीं रहा था कि चाहे आप सर के बल खड़े हों, आप कंचे खेलिए, कुछ भी करिए आप, लेकिन आपको कोई रोक नहीं सकता वहाँ पर, क्योंकि आप डिब्बे में अकेले हैं तो फिर आपको कोई कैसे रोक सकता है, है ना। चलो इसी के साथ अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि what can one do freely while travelling alone in a carriage of a night train according to A G Gardiner.
एजी गार्डिनर के अनुसार देखो यहाँ पर लिखा है कि what can one do freely while travelling alone in a carriage of a night train according to A G Gardiner. A G Gardiner के अनुसार रात की ट्रेन में अकेले यात्रा करते समय कोई भी स्वतंत्र रूप से क्या कर सकता है। तो लेखक ने आपको बताया था कि क्या कर सकता है लेखक, ठीक है। तो अब उसका देखो यहीं पर हम उसका जो क्वेश्चन आपको दिया गया, जो लेसन मैंने आपको बताया था, वही चीज़ें आपको यहाँ पर भी लिखनी होती हैं। जो भी आपको लेसन में बताया जाता है, समझाया जाता है, वही चीज़ें आपको यहाँ पर भी लिखनी होती हैं। तो यहाँ पर इसका अर्थ आपको समझ में आ गया कि एजी गार्डिनर के अनुसार रात की ट्रेन में अकेले यात्रा करते समय कोई भी स्वतंत्र रूप से क्या कर सकता है। अब इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। देखो जैसे यहाँ पर दिया गया है आपका कि while travelling alone in a carriage of a night train one is free to do what one likes. रात की रेलगाड़ी में अकेले यात्रा करते समय कोई भी कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र है, यानी कि वन लाइक्स, यानी कि जो कुछ वो पसंद करता है वो करने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र है। वो जो चाहे वो कर सकता है, कंचे खेल सकता है, उस पर सर के बल खड़ा हो सकता है, नाच सकता है, गा सकता है, सारी चीज़ें कर सकता है। One can talk to oneself, स्वयं से बात कर सकता है। वन कैन सिंग, कोई गा सकता है, है ना। Dance and practice golf stroke, नाच सकता है और गोल, गोल्फ स्ट्रोक का अभ्यास कर सकता है। One can sit on any seat he likes, वो जो सीट पसंद हो उसको उस पर वो बैठ सकता है। विद ओपन विंडोज और शट विंडोज, खिड़कियों को खुला कर सकता है, खोल सकता है, खिड़कियों को बंद कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें कोई भी अकेले में कर सकता है, ठीक है। अगर आप अकेले डिब्बे में उसने पूछा, क्वेश्चन पे दिया गया है कि आप अगर कोई अकेले डिब्बे में यात्रा कर रहा है तो क्या क्या कर सकता है, तो वो यही सारी चीज़ें कर सकता है जो आपको यहाँ पर बताई गई, ठीक है। जो वो पसंद करता है वो कर सकता है, वो स्वयं से बात कर सकता है, गा सकता है, नाच सकता है, गोल्फ स्ट्रोक की प्रैक्टिस कर सकता है, है ना। वो किसी भी सीट पे बैठ सकता है और खिड़कियों को बंद और खोल सकता है, ठीक है। ये आपके तीन क्वेश्चन हुए। आगे आपका देखते हैं चौथा क्वेश्चन। देखिए आपका फोर्थ क्वेश्चन दिया गया है कि what does the abbreviation DORA stand for, what does the abbreviation DORA stand for. इसका मतलब है कि डोरा किसका संक्षिप्त रूप है, डोरा किसका संक्षिप्त रूप है, यानी कि डी ओ आर ए, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म होता है, देखो डी ओ आर ए, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, defence of realm act, defence of realm act. DORA stand for defence of realm act which gave great powers to British government during world war. क्या मतलब होता है और ये कहाँ पे लागू किया जाता है, ये देखो, DORA the defence of the realm act, इसका संक्षिप्त रूप है जो अंग्रेजी सरकार के द्वारा प्रथम विश्व युद्ध के समय लागू किया गया था। विच गेव ग्रेट पावर्स, जो कि ग्रेट पावर्स यानी कि पावर्स देता है और भी शक्तियाँ देता है ब्रिटिश गवर्नमेंट को ड्यूरिंग वर्ल्ड वार। ये the defence of realm act का संक्षिप्त रूप है जो अंग्रेजी सरकार के द्वारा प्रथम विश्व युद्ध के समय लागू किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, what did the writer do while travelling alone in the carriage. यानी कि लेखक क्या करता है जब वो अकेले यात्रा कर रहा है, अपने डिब्बे में अकेले यात्रा कर रहा है, तब लेखक क्या करता है। तो इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं। आंसर इसका दिया गया है, देखो कि the author put down his paper, author ने पेपर को नीचे रखा, ठीक है, stretched his arms and legs, अपनी बाहों को और टांगों को फैलाया, यानी अपने हाथ और पैर फैलाए। Stood up and looked out of the window, खड़ा हुआ और खिड़की के बाहर देखा। He lit a cigarette and began to read again, उसने एक सिगरेट जलाई और फिर से पढ़ना शुरू कर दिया। देखो क्वेश्चन आपका क्या था कि what did the writer do while travelling alone in the carriage. भाई जब राइटर, अ, एलोन मतलब अकेले यात्रा कर रहा था अपने डिब्बे में, तो उसने क्या क्या किया, तो द, उसने अपने पेपर को नीचे रखा और स्ट्रेच हिज आर्म्स एंड लेग्स, अपने हाथ और पैर फैलाए। Stood up and looked out of the window, खड़ा हुआ और खिड़की के बाहर देखा। He lit a cigarette and began to read again, उसने एक सिगरेट जलाई और फिर से पढ़ना शुरू कर दिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि when did the author become aware of his fellow traveller. When did the author become aware of his fellow traveller. लेखक को अपने सहयात्री का पता कब लगा। इसमें पूछ रहा है कि लेखक को अपने सहयात्री का पता कब लगा, यानी कि लेखक को पता कब पता चला कि मच्छर भी है साथ में उसके, यानी कोई सहयात्री भी उसके पास में है। तो इसका आंसर होगा कि the author, the author became aware of his fellow traveller when it came and sat on his nose. ठीक है, इसका ये मतलब है कि लेखक को अपने सहयात्री का पता तब लग गया जब वह आया और उसकी नाक पर बैठ गया। अब आप सोचेंगे कि ये सर इतना छोटा सा आंसर है, तो देखो बेटा किसी किसी क्वेश्चन का आंसर ऐसा होता है कि वो छोटा ही होता है, उसको बड़ा इसमें बताओ तुम क्या बड़ा कर सकते हो। भाई इसमें तुम चाहो तो एक दो लाइन अलग से जोड़ सकते हो, लेकिन उसका मतलब क्या भाई, जो क्वेश्चन आया है उस क्वेश्चन का आंसर आपको दिया गया है। ठीक है, द-, जो आपने क्वेश्चन पूछा, ठीक है, जो क्वेश्चन पूछा गया उसका आपको आंसर दे दिया गया है यहाँ पर। तब जो जितना बड़ा आंसर होगा वही तो उस पर बताया जाएगा। हम्म, चलो इसी के साथ अब अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। देखो आपका अगला क्वेश्चन है कि what did the author do when the fellow traveller came and sat on his nose. जब सहयात्री आया और उसकी नाक पर बैठ गया तो लेखक ने क्या किया। What did the author do when the fellow traveller came and sat on his nose. जब सहयात्री आया और उसकी नाक पर बैठ गया तो लेखक ने क्या किया। तो लेखक ने क्या किया था, लेखक ने उसको उड़ा दिया था, यानी उसको भगा दिया था अपनी नाक से जब उसकी नाक पर बैठ गया था। तो यही इसका आंसर होगा। देखो, when the fellow traveller came and sat on his nose the author flicked it off. जब सहयात्री आया और उसकी नाक पर बैठ गया तो लेखक ने क्या किया, लेखक ने उसे उड़ा दिया। ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। देखिए सभी ये सारे क्वेश्चन और आंसर सभी एक एक लाइन के, जितना बड़ा क्वेश्चन उतना बड़ा आंसर, एक एक लाइन के सभी आंसर हैं। तो आपको याद करने में या फिर आपको इनको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं तो कहता हूँ कि आप याद मत करिए, इनको समझते रहिए। देखिए अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर करिए, क्योंकि आप वीडियो देखते देखते फिर उसके बाद चले जाते हैं।
फिर मैं सोचता हूँ बच्चों ने लाइक नहीं किया, बच्चों को लगता है कोई चीज़ समझ में नहीं आई है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए और पसंद नहीं आए तो आप डिसलाइक कीजिए, ठीक है। और उसके बाद कमेंट करके मुझे बताइए सर यहाँ पे मैं बोर होने लगता हूँ, यहाँ पे मुझे मज़ा नहीं, वो कमेंट करके मुझे बताइए कहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। कि सर यहाँ पे मैं आप पढ़ाते हो, यहाँ पे मैं बोर होने, तो बिल्कुल भी बोर करने का मेरा आपको कोई उद्देश्य नहीं है, बिल्कुल भी आप बोर नहीं होंगे, बस आप समझते रहिए, पढ़ते रहिए, आपको बिल्कुल भी बोरियत फील नहीं होगी। कि नहीं सर ने question answer ये समझाए, चैप्टर समझाए तो उसमें बहुत बोरियत फील होती है, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा था। सारी चीज़ें समझ में आएंगी वन बाई वन करके, सारी चीज़ें आपको समझाई जाएंगी, आप परेशान मत होइए किसी भी चीज़ से, ठीक है। जो भी आपको प्रॉब्लम हो वो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि सर ये प्रॉब्लम है मुझे, ठीक है। देखो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि what were the charges against the fellow traveller, what were the charges against the fellow traveller, इसका क्या मतलब होगा? मतलब साथी यात्री पर क्या आरोप लगाए गए थे? What were the charges against the fellow traveller, साथी यात्री यानी मच्छर पर क्या आरोप लगाए गए थे, लेखक ने मच्छर पर क्या क्या आरोप लगाए थे, चलिए देखते हैं क्या आरोप लगा दिए थे भाई। देखो, there was a number of charges against him, उस पर कई आरोप लगे थे। ही वाज अ वैग्रेंट, वह एक आवारा था। He was a public nuisance, वह एक सार्वजनिक उपद्रवी था, ठीक है, वह उपद्रव कर रहा था। ये सारे आरोप लगे थे मच्छर पे। He was travelling without a ticket, ठीक है, वो बिना टिकट की यात्रा कर रहा था। He had no meat coupon, उसके पास मांस का कोई कूपन नहीं था। मांस का कोई कूपन का मतलब उसके पास खून चूसने का कोई कूपन नहीं था, फिर खून चूसने का कोई टोकन नहीं था उसके पास। For these and other misdemeanours he was sentenced to death, और इन अन्य दुराचारियों के लिए, दुराचारों के लिए उसे मौत की सजा सुनाई गई थी। He was sentenced to death. देखो there was a number of charges, उसके उस पर कई आरोप लगे थे। He was a vagrant, वह एक आवारा था। He was a public nuisance, वह एक सार्वजनिक उपद्रवी था। He was travelling without ticket, वो बिना टिकट की यात्रा कर रहा था। He had no meat coupon, यानी उसने खून चूसने के लिए कोई कूपन या कोई टोकन नहीं ले रखा था। For these and other misdemeanours he was sentenced to death, और इन्हीं सभी अन्य दुराचारों और इन्हीं, जो उस पर दुराचार या फिर जो उस पर आरोप लगाई, इन्हीं आरोपों की वजह से उसे मौत की सज़ा सुनाई गई थी। ठीक है, ये बात आपकी समझ में आ गई। चलते बढ़ते हैं उसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि why did the justice demand the award of death sentence, why did the justice demand the award of death sentence. इसका क्या मतलब होगा? मतलब न्याय की मांग जो थी वो मृत्युदंड देना क्यों थी, यानी न्याय क्यों था, उसको मृत्युदंड देना न्याय क्यों था, ये यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर भी आप लोग देख लीजिए। इसका आंसर यहाँ पर होगा कि there were many charges against the fellow traveller, there were many charges against the fellow traveller, यानी फेलो ट्रेवलर जो सह यात्री था उस पर कई सारे आरोप लगाए गए थे। देखो ऊपर आपको भी ऊपर वाले क्वेश्चन में आपको बताया गया कि कौन कौन से उसके ऊपर आरोप लगाए गए थे, तो उस पर देखो कई सारे आरोप लगाए गए थे। He was a vagabond, he was a vagabond. अब यहाँ पर जैसे आप देखेंगे कि यहाँ पर, अ, वेगाबॉन्ड, जो वेगाबॉन्ड क्या होता है, वो एक आवारा था, ठीक है, उस पर कई सारे आरोप लगे, वह एक आवारा और आ पब्लिक न्यूसेंस, जनता को तंग करने वाला, ठीक है, अ पब्लिक न्यूसेंस या जनता को तंग करने वाला। आगे लिखा है ट्रैवलर विदाउट अ टिकट, बिना टिकट का यात्रा करने वाला। अ मैन अ मीट कूपन, ये यहाँ पर शायद ये देखो इस पर ये होगा a man without a meat coupon, यहाँ पर बीच में देखो without a ticket, a man without a meat coupon, यहाँ पर विदाउट होगा, ठीक है, बिना कूपन के जो खून चूसने वाला भी बताया नहीं ऊपर मैंने आपको, ये ही नो मीट कूपन, ठीक है, तो a man without a meat coupon. Due to these charges justice demanded the award of death sentence on the fellow traveller. और इन सारी चीज़ों की वजह से जो इन पर जो ये आरोप लगाए गए थे, इन आरोपों के कारण जो न्याय की उचित मांग थी वह क्या थी, वह थी उस यात्री को मौत की सज़ा देना, ठीक है। तो लेकिन आपने पढ़ा था चैप्टर में, लेसन में आपने पढ़ा था कि जो लेखक था उसको मौत की सज़ा तो दे नहीं पाया था, है ना, लेकिन उसकी जो न्याय की मांग थी, जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया उसका आंसर यही होगा। तो आज हम लोगों ने आपके नौ क्वेश्चन कर लिए, और भी आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो आपके क्वेश्चन होंगे वो सारे आपके किए जाएंगे, ठीक है। इस short टाइप आपके पूरे क्वेश्चन पूरे किए जाएंगे। तब उसके बाद हम इसको देखिए, इसको अच्छी तरह से आप समझिए और ये क्वेश्चन को आपको रिवाइज भी करना है, और जैसे कि लेसन के नाम और राइटर के नाम वो भी आप लोग याद करते रहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी हो गई। अगर आपको इसका जो PDF है वो चाहिए तो आप वो ले सकते हैं यहाँ पर TELEGRAM पर, TELEGRAM BECOME TOPPER में, ठीक है। आपका reference context और ये सारे जो आपके हैं वो, वो भी आपके PDF और question answer के PDF आपके सभी अवेलेबल हो जाएंगे INSTAGRAM पर। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, आप मुझे कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो वो आप उससे BECOME TOPPER जो INSTAGRAM पर आप उससे पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें अच्छी तरह आप ऐसे मज़े लेके पढ़ते रहिए। मिलते हैं कल, तब तक के लिए नमस्कार।